एक लड़की जो जादा किसी से बात नहीं करती है वो एक लड़के से मेली इन दोनोंने प्यार हुआ और इसके बाद उसके पूरी जिन्दगी बदल गई हलो फ्रेंड्स आज मैं आपको Endless Love ये 2014 की एक Hollywood romantic movie explain करने वाला हूँ ये movie हमें सिखा कर जाती है ये जब आप किसी से प्यार करते हो तो उन पर give up नहीं करना चाहिए अगर आपको वीड़ो अचा रखता है तो प्लीज इससे like कर दीजेगा ना hold on to your sis और इस beautiful से सफर का मजा लिजिए movie start होती है और हमारा main character उसे जो लड़की पसन है जिसका नाम है जेड इसके बारे में बोल रहा था वो कहता है एक बहुत ही beautiful लड़की थी पर बहुत अकेली एक दो साल पहले उसके brother की date हो गई थी तो उसके बाद वो जादा किसी से बात नहीं करती थी डिविड जेड को बहुत like करता है पर उसके school के सारी years चले गए उसने उससे कोई भी बात ही नहीं किये वो right moment का wait करता रहा डिविड को जेड की feelings के बारे में अब तक कोई भी idea नहीं है उसके friend ने उससे का कि तुमारी reach से जरा दूर है इसके बाद जेड को हम उसके दूसरे brother के साथ देखते है ये सब मिलकर family photo ले रहे थे जेड के brother ने उससे समझाया ये जो गलती तुमने school में किये ये गलती college में मत करना मतलब जरा friend बनाना गुल मिलकर रहना अगर हमारा brother जिन्दा होता तुम भी जाता तुम अपनी life continue करो डेविड के father भी उसके पास है उनका बेटा high school graduate हो गया तो बहुत जादा खुश्ट है डेविड के friend ने का कि डेविड को जेड पसन है फादर को जेड अच्छी लगी डेविड को जेड नोटिस करे तो father जेड का नाम लेने लग गये उनने का डेविड अब graduate हो जोगा है डेविड उनने रोग लेता है इसके बाद हम देखते हैं डेविड और उसका friend एक hotel में summer job कर रहे थे हैं उनने गाड़ी पार्किंग में गरा ये सब चीज़े करनी होती है यही पर graduation का celebrate करने के लिए जेड और उसकी family आई उसके हाथों स उसका yearbook है पर उसके कोई भी friends नहीं तो किसी ने भी sign नहीं किया था वो डेविड से बूच लेती है डेविड भी हसी खुशी कर देता है लंच पर हम देखते हैं कि जेड के father जिनका नाम है huge यह बहुत strict है यह सब लोगों को अपने order में ही रखना चाहते थे जेड के brother Keith को यह सही नहीं लगता वैसी भी वो अपने school में इतना अच्छा नहीं है तो उसके father उसे ज्यादा attention देती नहीं फादर जो भी कहते है वही चीज जेड हमेशा करती रहती है वो doctor है तो वो भी doctor बनने वाली थी जूर की मदर एन उस पर बहुत खुश थी तो बुशती है क्या तुम्हें कुछ gift चाहिए जेड ने नीचे डिवीड को देखा और उसे एक idea आया अगर उस सब class को अपने घर पर party में बुलाएगी तो डिवीड से वो face मिल सकती है यही party planning करना उनसे मांग लेती है फादर लड़कवा आया वो गाड़ी पार करने के लिए डिवीड के friend के हाथ में चावी भी नहीं देता डारेक्ली नीचे गिरा देता है डिवीड के friend को इस पर गुस्ता आ गया वो गहता है अगर तुम जाते हो तुमारी कार में पार्ग करो तो मुझे सही से तो यह लड़का फि लड़क रही थी तो डेवीड कहता है कि तुम यह हमारे साथ चलो वो जरा कत्रा रही थी पर इनकी force करने से उनके साथ आ गई यह सब मिलकर इस राइड को बहुत एंचॉय करते है जेड को भी बहुत अच्छा लगा था यह जब वापस आये तुस तुमारे साथ लड़के जाता है उसने उसे जोर से पंच किया यह सब बात जेड की फादर ने भी देख लिए डिवीड और उसके फ्रेंड का जॉब चला क्या पर वैसे भी इन दोनों को उसकी जादा जरूरत नहीं थी डिवीड की फादर को यह सब पता चला तो कहते हैं कि जरा केरफुल रहो क्य जेड अपने फादर को ढूंडने के लिए जाती है पर उसके ब्रदर के रूम में वो सोय हुए थे जो ब्रदर उसका चलवसा उसे याद कर रहे थे आज पार्टी में जाने के लिए एकसाइड है उसके फादर ने अपनी वीडिंग में जो कोट पहना था यही कोट आए हुए है उसका कोई भी फ्रेंड नहीं आया डेवीड कहता है कि वरी मत करूं एक जगा पर दूसरी पार्टी थी तो इसी वज़े से सब लोग वहाँ पर गए हुए थे डेवीड ने पुलिस को कॉल कर दिया कहा कि मेरे नेबर में बहुत सारे लड़के शोर शराबा कर रहे हैं पुलिस वहाँ पर गए उस पार्टी को बन कर दिया और उसी वज़े से सब लोग जएड की पार्टी में आके सब लोगों के साथ डेवीड की एक्स गर्फरेंड भी पहुच गई थी उसे पता था कि जएड नहीं यह सब करवाया तो उसे इन्नोर कर देता है पार् दांस की प्रैक्टिस के लिए डेवीड और जेड बहार आये जेड कहती है हमारा सौंग बहुत ही रोमेंटिक है हमें बड़ी-बुडी मूज करनी पड़ेगी यहीं प्रैक्टिस करते हुए जेड और डेवीड पास आ गए थे इन दोनों ने अपने आपको कंट्रोल कर लि इन दोनों ने बहुत ही ब्यूटिवल चा डांस किया पर दभी अचानक से लाइट चले गए एक दूसरे का हाथ पकड़कर एक लॉजेट में आ चाते हैं किस करने लग गए फादर कहीं भी जेड को ढूणनी पा रहे थे तो उन्होंने उसे कॉल किया फिर जेड और डेवी क्लॉजेट से बाहर आये तो ह्यूज को बहुत ही अजीव लगता है पार्टी के बाद ह्यूज और डेवीड बात करते हैं यूज ने का कि आज जो भी हुआ उसे अच्छा नहीं लगा डेवीड ने का कि आपकी बेटी बहुत ही अमेजिंग है मैं सिर्फ उसे खुश करना जाता था यह सब जेट अंदर से सुनती है उसे बहुत अच्छा लगा फादर की घर में जाने के बाद जेट डेवीड के पास बाहर आके यह दोनों किस कर लेते हैं अगली दिन फादर ने जेट से का तुम्हें एक इंटरंशिप मिल चुकी है यह इंटरंशिप जेट को सही नहीं लगता जेट की मदर एन ने कहा डेवीड को हमारे साथ आज डिनर करना चाहिए फादर को उसने फोस किया तो फादर भी मान जाते हैं डिनर पर यू जेट की फ्यूचर के बार में बात कर रहे थे वो कहा कॉलेज पर जाएगी क्या करेगी यही बात तो डेवीड स उसके स्कोर बहुत ही जबरदस्त है पर फिर भी उसे एक नॉर्मल लाइव जीना अच्छा लगता है वो कहता है मेरी ज़्यादा जरूरत नहीं सिर्फ एक प्यार करने वाली लड़की मुझे चाहिए यू ने कहा सिर्फ प्यार से कुछ भी नहीं होता प्यार के साथ ही तो गहती है यू भी पहले ऐसा ही था अपने यंगेज में उनकी जोड़ी भी बहुत ही परफेक्ट थी डेवीड जब घर से जा रहा था तो जेड उसे बहार से कहती है इस सब सो जाने के बाद फिर से वापस आ जाना वो बिना आवाज करे घर में आ जाता है आज रात जेड औ मेरे ब्रदर की गुजर जाने के बाद फादर ने हमारी फैमिली को बहुत अच्छे से समाला डेवीड को ये बात सच नहीं लगती है नेक सीन में जब जेड हू के साथ थी ति उन्हें कहा डेवीड को पता होना चाहिए ये जो तुमारा अफेर है सिर्फ दो तिन हपते ही चलने वाला है नेक सीन में इसके बारे में डेवीड को बता देती है डेवीड कहता है कि मुझे कोई भी फरक नहीं पड़ता हमारे पास इतना टाइम है इसे हम बहुत ही अच्छे से स्पेंट करेंगे ये उसकी लाइफ के सबसे बेस्ट विक्स होंगे इसके बात इन दोनो कि मुझसे कहो कि प्लीज जाओ मत डेवीड कहता कि मत जाना इस बात पर ये दोनों बहुत एकसाइटेड हो गए रात में घर आकर जेड अपने फादर को बता देती है कि वो इंटर्शिप में नहीं जाना चाहती है फादर इस वर गुसा आओ गए उन्हें पता था कि ये सब बैक्स वगरा पैक करने के लिए कहते हैं जेड को ये सब सही नहीं लगता पर फिर भी फादर की बात उसे माननी पड़ती है उसने फिर डेवीड को कॉल करकर ये वैकेशन के लिए बुला लिया फादर इस पर गुसा हो जाते है उन्होंने कहा ये फैमिली ट्रीप थी जेड को उसके मदर ने सपोर्ट किया मदर कहती है कि वो हमारा गेस्ट है मुझे इस तरीके से नहीं निकाल सकते है जेड भी अब बहुत खुश थी जेड की मदर ने हुग को समझाया कि उसे भी लाइफ एक्सपरियेंस करने दो इस तरीके से तुमसे दबा कर नहीं रख सक लंज पर फादर डेविड को सौरी कहते है डेविड ने जेड की मदर की बुक पड़ी थी उसे बहुत अच्छी लगी पर मदर आज कुछ भी लिखती नहीं यहीं पर वैकेशन के लिए इनकी नेवर भी आ गया इस बात को लेकर मदर अफसेट हो जाती है इसका रीजन में बात में पता चलेगा रात में सारे मिलकर फायरवक्स जला रहे थे इनके फायरवक्स खतम हो गया तो यहीं लेने के लिए डेविड गराज में गया यहाँ पर हुग को अपनी नेवर के साथ मेक आउट करता देखता है वो इस बात से बहुत ही डिस्टब हो गया हुग को भ सहता है कुछ भी हुआ नहीं उसने उसे धम की थी कि अगर तुमने कुछ भी उल्टा सिदा बताया तो बहुत बुरा होगा डिविड भी इस बात को मान लेता है पर सिफ जेड को हड ना करने के लिए इसके बाद वो जरा डिस्टाप था तो जेड ये नोटिस करती है ये दोन पर हाइ होंगे डेविड को ये सही नहीं लगता पर जेड जाना चाहती थी तो उसके फोस की वज़े से वो भी उसके साथ चला गया इन सब ने मिलकर वहां बहुत एंज्जॉय किया पर डेविड की एक्स गल्फरेंड के पुलिस को कॉल कर देती है पुलिस के आने पर सब अपने फादर को बता देती है फादर गुस्सा हो गया वो कहते है मुझे मालूम था कि वो बहुत ही घटिया लड़का है जेड गहती है प्लीज जाकर उसकी बेल करवा कर लाओ फादर मान ने रहे थे तो जेड ने कहा कि आप जो भी कहोगे ये सब करने के लिए मैं रेडी हूँ फादर उसे फिर उस इंडर्शिप को लेने के लिए फोर्स करते है फादर ने फिर डेविड को बेल करवा दिया वो सहते है तुमारे और जेडी के बीज में जो भी था अब सब कुछ खतम हो जुका है वो अब तुमसे कभी भी मिलना नहीं चाहते है डेविड इस पर बिल्यू नहीं कर पाता फादर ने खा क्या वो इंडर्शिप भी लेने वाली है तुमारे और उसके बीज में जो भी प्यार था ये कभी भी सच नहीं था तुम उसे खुश नहीं रख सकते तुम कभी भी जेड के लिए इनफ नहीं होंगे तुमारे फादर भी तुमारी वो नहीं बताया नेक्सिन में हम लेखते हैं कि डेविड अपने फ्रेंड के साथ था जो भी हुआ डेविड ने उसे बताया हुआ है उसका फ्रेंड कहता है वैसे वह तुम्हारे लिए सही नहीं थी तुम्हारी एक्स गर्फरेंड अभी तुमसे प्यार करती है उसने उसे य लगाव ऐसा कुछ भी नहीं है जेड ने डिवीड का हाथ देखा और वो कहती है कि सच है तुमने मेरे फादर को मारा ऐसा उन्होंने क्या किया था उन्होंने सच ही तो बोला डिवीड कहता है अगर तुम्हें सच मालूम होता तुम मुझे अलग नजरों से देखती वो यह न रही थी तो उसका accident हो गया डिवीड उसे hospital लेकर जाता है जब फादर को यह सब बात पता चली तो डिवीड के फादर को उन्होंने बुला लिया यह डिवीड के फादर से है कि रिस्ट्रेनिंग और है डिवीड अब जेड के आसपास आ नहीं सकता डिवीड के फादर ने कह डिवीड ने कुछ भी गलत नहीं किया है क्यों गहता है अगर तुम्हारा बेटा मेरे बेटी के पास भी आया तो तुम पर मैं case करूंगा तुम्हारे पास जो भी है इस सब कुछ चला जाएगा थोड़े दिनों बाद जब जेड ठीक हुई तो डिवीड से मिलने के लिए टोर को फादर ने अंसर किया फादर कहते है मैं मैं मेरे बेटे से तुम्हें मिलने नहीं दे सकता तुम्हारे वज़े से वो ट्रबल में आ सकता है तुम्हारा मिलना अब सही नहीं अब इसके बाद जेड अपनी इंडर्शिप के लिए चली जाती है डिवीड जेड को भु वालो में डुबा रहता है उसने कहा मैं उसे इस तरीके से चोड़ नहीं सकता उसे बहुत प्यार करता हूँ फादर कहते हैं तो फिर जा और उसे पालो डेविड ने कहा कि उसके फादर आपको बरबात कर देंगे फादर कहते हैं ऐसे लोग मेरे लाइफ में बहुत आया कोई वो उसके साथ खुश है वो अब थोड़े दिनों बाद घर आने वाली थी एरपोर्ट पर ही डेविड जेड का वेट करता है उसने उसे गले लगा लिया सौरी कहा वो कहता है मेरे बास दो टिकेट है अगर तुम जाओ तो हम कही भी जा सकते हैं मैं तुम से मुआन नहीं कर नहीं सकता और मुझे नहीं लगता कि तुम में मुझे भुला सकते हो वो उसे बुश्टा है कि जिससे तुम डेट कर रहे हो क्या मेरी तरह उससे भी ब्यार करते यो चैर कहती कि नहीं उसे किस कर लेती है आज रात इस दोनों यहां से भाग जाने आप हमेशा इने समाल कर नहीं रख सकते हैं प्रदर को इस बात से गुस्सा आ गया अपनी गल्फेंड के साथ तो घर से निकल जाता है जेड ने सब देखा और वो कहती है आप इस तरीके से हमारी लाइफ कंट्रोल नहीं कर सकते हैं उसने बता दिया कि आज वो डेवीड के सा हुई थी और इसी वज़े से घर में आग लग जाती है इस रूम में जो भी सब चीजे हैं यह फादर बचाना चाहते थे जेड के लिए डेवीड घर में चला किया हुग को बचा लेता है वो और भी चीजे लेने के लिए अंदर गया पर वापस आ नहीं रहा था जेड उसक करकर वाइफ को अपनी बेटी को अपने बेटे को वो डेवीड से पूछते हैं क्या आप जादा लेट हो जुका है डेवीड कहता है अभी भी आप सब कुछ ठीक कर सकते हो फादर बस सब लोग गुसा थे जेड अपनी एजूकेशन के लिए एक नहीं सीटी में जा रही थी इस तरीके से अपने फादर को हट करकर वो नहीं जाना चादी थी तो उसने उन्हें माफ कर दिया एरपोर्ट पर हम देखते हैं जेड और डेवीड एक साथ है डेवीड ने भी फिर से एंटराज निज़ाम दी उससे अच्छी स्कोर्स आए उसका भी एक अच्छी उन्यू सब्राइज उसे बहुत अच्छा लगा मूवी के लास्ट में यह दोनों बीच पर हैं इनका हाथों में हाथ है जेड़ हम से खहती है मेरा फर्स लव यह बहुत ही स्ट्रॉंग था और यह कंप्लीट हुआ इसी के साथ यह मूवी एंड हो जाती है अगर आपको वीडियो अ और आप अपने आपका खैल रखिया